सो गाइज एपिसोड सेवन की शुरुआत होती है जहां पर हम देखते हैं तनाडा अपनी फ्रेंड कनामी सैन के घर जा रहा होता है उसके प्रोजेक्ट में उसकी हेल्प करने के लिए, और सागासाकी उसका पीछा कर रहा होता है। तनाडा बहुत स्लो चल रहा होता है, जिस पर सागासाकी कहता है ये हमेशा की तरह आज भी स्लो ही चलता है। फिर तनाडा अपनी फ्रेंड के घर पहुंच जाता है और फिर हम देखते हैं सागासाकी को, जो कि देखता है कि तनाडा उससे 24 मीटर दूर है और वहीं पर वो खड़ा होकर उसका वेट करता है और उससे मैसेज करता है कि एडिटर से कोई भी बहाना लगाओ और अभी के अभी वापस आओ। तनाडा वो मैसेज सीन कर देता है, लेकिन वो कुछ भी रिप्लाई नहीं करता। तनाडा की फ्रेंड उसे अपने प्रोजेक्ट के बारे में बता रही होती है और बात कर रही होती है, लेकिन तनाडा का बिल्कुल भी ध्यान नहीं होता, जिस पर उसकी फ्रेंड पूछती है क्या हुआ, तुम ठीक तो हो ना? तनाडा कहता है यहाँ आने से पहले हम दोनों की लड़ाई हो गई, यानी कि सागासाकी और मेरी लड़ाई हो गई। उसने कहा उसके लिए मेरा काम बिल्कुल भी मायने नहीं रखता। वो कितना ज़्यादा बुरा है, वो ऐसे किसी को कैसे बोल सकता है जो अपने काम के लिए इतना मेहनत करता हो। वो सच में बहुत ज़्यादा बुरा है। उसकी फ्रेंड कहती है मुझे लगता है सागासाकी के कहने का मतलब ये होगा कि अगर तुम्हारा मांगा काम नहीं भी आता है तो भी उसकी फीलिंग्स तुम्हारे लिए नहीं बदलेंगी। कनामी सेन का हस्बैंड कहता है हर बात के ना दो मतलब निकलते हैं, मूड और कंडीशन के ऊपर ये डिपेंड करते हैं। अगर उसने ये वर्ड अच्छे मूड में बोले हैं तो ये बुरे नहीं हैं। तनाडा कहता है हमारे बीच ऐसा नहीं है। उसके बाद हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं तनाडा अकेले बैठा होता है और नूडल्स खा रहा होता है। तभी वहां पर सागासाकी और उसके फ्रेंड्स आ जाते हैं। तनाडा के नूडल्स ख़त्म हो गए होते हैं और वो वहां से बस जा ही रहा होता है, लेकिन तभी उसकी नज़र जाती है सागासाकी के ऊपर और वो उसे देखता ही रह जाता है और फिर वो वहीं पर दोबारा से बैठ जाता है ताकि वो सागासाकी को देख सके और वो सागासाकी की तारीफ़ करने लगता है कि ये कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है। फिर वो अपनी ड्राइंग और पेंसिल लेकर आता है ताकि वो उसे ड्रॉ कर सके और वो कह रहा होता है कि ये पहली बार है जब मेरा किसी लड़के को ड्रॉ करने का मन कर रहा है। सागासाकी के फ्रेंड्स ना तनाडा को देखकर बातें करने लगते हैं कि ये लड़का कभी से यहाँ पर देख रहा है, लगता है ये अकेला है और दोस्त चाहता है। इसे क्या लगता है अगर ये हमें ऐसे ही देखता रहेगा तो हम इसे अपना फ्रेंड बनाएंगे? ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये इम्पॉसिबल है। और वो तनाडा का मजाक उड़ा रहे होते हैं। सागासाकी कहता है वो डायरेक्टली तो कुछ भी नहीं कर रहा है ना, तो क्या ये गलत है? और दूसरी तरफ तनाडा सोच रहा होता है अगर ये लड़का मतलब सागासाकी की जगह कोई लड़की होती तो ये उसका लव एट फर्स्ट साइड होता। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं तनाडा बैठा होता है और अपनी मांगा ड्रॉ कर रहा होता है। तभी वहाँ पर सागासाकी और उसके फ्रेंड्स आते हैं। सागासाकी के फ्रेंड्स तनाडा को देखकर कहते हैं ये तो वही अकेला लड़का है ना जो हमें घूरे जा रहा था।
फिर उनमें से एक लड़की कहती है, मुझे प्यास लगी है। तनाडा समझ जाता है और वो कहता है, मैं तुम्हारे लिए ड्रिंक लेकर आता हूँ। फिर सभी उसे ऑर्डर कर देते हैं जैसे कि वो उनका नौकर हो। और फिर तनाडा उन सब के लिए ड्रिंक्स लेने के लिए चला जाता है। तनाडा के जाने के बाद सागासाकी के फ्रेंड्स कहने लगते हैं कि अच्छा है, हमें फ्री का नौकर मिल गया। फिर हम देखते हैं तनाडा ना सभी के लिए ड्रिंक्स लेकर आ रहा होता है, वो बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा होता है। फिर उसके पास सागासाकी आता है और कहता है, मुझे लगा ये बहुत ज़्यादा भारी होंगे तो मैं तुम्हारी हेल्प कर देता हूँ। और वो एक पैकेट ले लेता है और उसके बाद कहता है, तुम बहुत स्लो चलते हो, वैसे तुम्हारा नाम क्या है? तनाडा कहता है, मेरा नाम यो है। सागासाकी कहता है, मेरा नाम, तभी तनाडा कहता है, मुझे पता है आपका नाम सागासाकी है। सागासाकी कहता है, तुम्हें कैसे पता? तनाडा कहता है, मैंने सुना था कोई आपको इस नाम से बुला रहा था। सागासाकी कहता है, तुम्हारे कान बहुत तेज़ हैं, क्या तुम्हें मज़ा आ रहा है? तनाडा कहता है, मतलब? सागासाकी कहता है, वो लोग तुम्हें इस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं, क्या तुम्हें मज़ा आ रहा है उनके साथ? तनाडा कहता है, नहीं, मुझे बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा। सागासाकी कहता है, मुझे भी नहीं, पर ये हम दोनों का सीक्रेट है, किसी को बताना मत। उसके बाद ना सागासाकी वो दोनों पैकेट ले लेता है और अपने फ्रेंड्स को दे आता है और कहता है, तनाडा के पेट में दर्द हो रहा है तो मैं इसे घर छोड़ कर आता हूँ, और वहाँ से भाग जाता है। फिर तनाडा सागासाकी से कहता है, मुझे नहीं लगता हमने सही किया। सागासाकी कहता है, तो क्या तुम वापस उन लोगों के पास जाना चाहते हो? तनाडा कहता है, नहीं नहीं, मैं नहीं जाना चाहता। फिर वो मन ही मन सोचता है कि वो लड़का जो हमेशा फ्रेंड से घिरा रहता है, आज वो मेरे साथ चल रहा है, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। फिर सागासाकी आसमान की तरफ देखकर कहता है, कल बारिश होगी। तनाडा कहता है, आपको कैसे पता? फिर सागासाकी उसे बताता है कि जब बारिश होने वाली होती है तो उससे पहले मौसम कैसा हो जाता है। फिर तनाडा आसमान की फ़ोटो लेता है। सागासाकी फ़ोटो देखने के लिए तनाडा की बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाता है। तनाडा कह रहा होता है, ये मेरे बहुत ज़्यादा क्लोज है, इसका फेस ही नहीं इसकी वॉइस भी बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। फिर हम देखते हैं जब भी तनाडा के पास सागासाकी आता है तो तनाडा की हार्ट बीट फास्ट हो जाती है और वो बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता है। और तनाडा कह रहा होता है कि मैं हमेशा यही विश करता था कि सागासाकी मेरे पास ना आ जाए, क्योंकि इससे उसकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है। और यहीं पर फ्लैशबैक एंड होता है। फिर हम देखते हैं प्रेजेंट में कनामी सेन तनाडा से कह रही होती है कि यहाँ पर मुझे सागासाकी की फीलिंग्स के बारे में बताओ। तनाडा कहता है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। फिर कनामी सेन का हस्बैंड कहता है, तुम्हें ब्रेक लेना चाहिए और ड्रिंक पीना चाहिए। फिर हम देखते हैं तनाडा और कनामी सेन का हस्बैंड बैठा होता है।
तनाडा कह रहा होता है, इस वक्त मैं अपनी फीलिंग्स को वर्ड्स में कन्वर्ट नहीं कर सकता, किसी और की तो बिल्कुल भी नहीं। फिर कनामी सेन का हस्बैंड कहता है, मैं एडवाइस देना चाहता हूँ, पर मैंने चार पेनुअल मांगा ड्रॉ किए हैं, तुम्हें पता है ना? तनाडा कहता है, हाँ, उन पर तो मूवीज़ भी बनी है। कनामी सेन का हस्बैंड कहता है, तुम्हारे मांगा के ऊपर भी मूवी बन सकती है। तनाडा कहता है, नहीं नहीं, ये पॉसिबल नहीं है, ये बहुत बड़ी बात होगी। उसके बाद कनामी सेन का हस्बैंड पूछता है कि क्या ये ड्रामा रियल है हंड्रेड परसेंट? तनाडा कहता है, नहीं नहीं, आधे से ज़्यादा कनामी सेन की इमेजिनेशन है। कनामी सेन कहता है, हाँ, मुझे भी ऐसा ही लगा था। पीने के बाद अपने पार्टनर के साथ क्लिंजी होना तुम्हारी इमेज के साथ सूट नहीं करता। तनाडा कहता है, हाँ हाँ, नहीं करता, पर सच में तनाडा ऐसा करता है। फिर हम देखते हैं सागासाकी को, जिससे अब वेट नहीं हो रहा था। एक तो तनाडा अभी तक नहीं आया था और उसके मैसेज का भी रिप्लाई नहीं कर रहा था, तो वो चला जाता है उसे देखने के लिए। फिर हम देखते हैं कनामी सेन का हस्बैंड तनाडा से कह रहा होता है कि जब तुम लास्ट टाइम यहाँ पर आए थे तो तुमने कुछ पॉजेस बनाए थे। तनाडा कहता है, हाँ, वो सिर्फ कनामी सेन के मांगा के लिए रेफरेंस था। उसके बाद ना तनाडा और उसके हस्बैंड और पोजेस बनाने लगते हैं और हंस रहे होते हैं। फिर कनामी सेन के घर की डोर बजती है, जहाँ पर सागासाकी आया हुआ था। सागासाकी को देखकर कनामी सेन पूरी तरीके से शौक हो जाती है और सागासाकी भी कनामी सेन को देखकर हैरान हो जाता है और वो कहता है, क्या तनाडा तुम्हारे साथ काम करने के लिए आया था? उसके बाद सागासाकी को कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो थी कनामी सेन के हस्बैंड की, जो तनाडा को पकड़कर कह रहा था, गो ऑल आउट, और तनाडा हंस रहा था। फिर कनामी सेन ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है, जिसकी वजह से तनाडा को पता लग जाता है कि सागासाकी आ गया है और वो पर्दे के पीछे छिप जाता है। फिर कनामी सेन कहती है, मुझे माफ़ करना आपकी बिना परमिशन के काम करने के लिए। सागासाकी कहता है, पर मुझे लगता है इसमें तनाडा की गलती है, और वो अंदर चला जाता है। और अंदर जाकर वो कनामी सेन के हस्बैंड के बारे में सोचता है कि शायद से ये वही एडिटर है जो तनाडा को उसकी बिना परमिशन के टच कर रहा था। कनामी सेन का हस्बैंड सागासाकी को देखे जा रहा होता है, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा होता कि यह है कौन। फिर सागासाकी की नज़र जाती है कनामी सेन के मांगा के ऊपर और वो उसे देखता है। फिर वो पर्दे के पीछे से तनाडा को निकालता है और कहता है चलो, और वो उसे लेकर वहाँ से चला जाता है। कनामी सेन का हस्बैंड कहता ही रह जाता है, हेलो, मैं कनामी सेन का कनामी सेन का हस्बैंड। लेकिन सागासाकी कुछ भी नहीं सुनता और तनाडा को लेकर वहाँ से चला जाता है। वो दोनों चल रहे होते हैं, तभी तनाडा रुक कर कहता है, मुझे माफ़ करना बिना तुम्हारी परमिशन के ये सब करने के लिए। सागासाकी कहता है, क्या तुम मुझे बता सकते हो दैट गाय का क्या मतलब है, वो किस तरीके का लड़का है?
वो बात कर रहा होता है कनामी सेन के मांगा के ऊपर, क्योंकि उसके मांगा पर ना ज़्यादातर that guy that guy ही लिखा हुआ था। तनाडा कहता है, मुझे नहीं लगता है ये सही होगा कंपेयर करना। सागासाकी कहता है, कुछ ना कुछ तो होगा ना मुझसे ज़्यादा बेहतर, तुम मुझे बताओ। जब तक तुम मुझे कोई वैलिड रीज़न नहीं दोगे तब तक मैं तुम्हारी बात को एक्सेप्ट नहीं करूँगा। तनाडा कहता है, शायद से वो काइंड है और दूसरे लोगों की बातें ध्यान से सुनता है और लोग क्या कह रहे हैं उस पर गौर करता है। सागासाकी को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वो उसे उसका बैग दे देता है और कहता है, ठीक है मैं चलता हूँ, और वहाँ से चला जाता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं तनाडा घर आता है और अपने बैग से सारा सामान निकालता है। सारा सामान निकालते हुए उसे वो सर्च लॉकेट दिख जाता है जिसे सागासाकी को उसकी लोकेशन के बारे में पता चल रहा था। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं तनाडा बर्तन साफ कर रहा होता है। फिर वहाँ पर सागासाकी आता है। तनाडा कहता है, मेरे बैग से वो जो निकला था मैंने उसे वापस रख दिया है, लेकिन सागासाकी कुछ भी आंसर नहीं करता। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं तनाडा बैठकर वेदर न्यूज़ देख रहा होता है। सागासाकी और उसके साथ जो लड़की होती है हियोशी, वो न्यूज़ दे रही होती है। फिर हियोशी सागासाकी से कहती है, क्या आपने कुछ नोटिस किया, आज मैंने एक ग्लासेस पहनी है। उसके बाद वो ऑडियंस से कहती है, अगर आपको मेरे ये फेक ग्लासेस अच्छे लगे तो सोशल मीडिया पर पोस्ट करें। तभी सागासाकी को वो बात याद आती है जब वो कनामी सेन के घर गया था और उसे आवाज़ आ रही थी गो ऑल आउट की, और वो उसी के बारे में सोच रहा होता है, जिसकी वजह से ना उसका पूरा फेस बहुत ज़्यादा परेशानी में लग रहा होता है। ऐसा लग रहा होता है उसे बहुत ज़्यादा टेंशन है किसी चीज़ की, जिसे देखकर तनाडा कहता है, इसके साथ हुआ क्या है, ये ठीक तो है ना। और यहीं पे एपिसोड एंड होता है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।